नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindiknowledgeshow में। तो दोस्तों, आज अमेरिका ने कुछ ऐसा किया है जिसे वहां की मीडिया और वर्ल्ड मीडिया में तो खूब उसकी तारीफ हो रही है, लेकिन जो अमेरिका का प्रशासन है, अमेरिका के डिप्लोमेट्स हैं और पूरे वर्ल्ड वाइड जितने भी डिप्लोमेटिक कम्युनिटी है, सभी इसे एक बहुत बड़ा ब्लंडर मान रहे हैं। वहीं भारत के लिए यह बहुत ही बड़ी राहत की खबर है और बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद चीज़ भी भारत के लिए हुई है, क्योंकि अमेरिका के इस कदम के बाद पूरा अरब वर्ल्ड भारत की मुट्ठी में आ चुका है और भारत इसकी मदद से ना सिर्फ पाकिस्तान को बल्कि चीन को भी बुरी तरीके से पटखनी देने जा रहा है। हालांकि अगर नुकसान की बात करें तो इससे पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा नुकसान होगा, क्योंकि अरब वर्ल्ड अब पूरी तरीके से एक तरफा भारत की तरफ झुक गए हैं। उसी तरीके से जिस तरीके से रशिया की जरूरत आज की तारीख में चीन बन चुका है, ठीक ऐसे ही अब अरब देशों की जरूरत भारत ही है। क्या किया है वो तो मैं आपको बताऊंगा और भारत को कैसे फायदा मिलेगा इससे सब कुछ आपको डिटेल से मैं बताने वाला हूं, तो मेरे साथ आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिए। तो चलिए बिना समय गंवाए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, आप सभी लोगों को याद होगा जमाल खशोगजी का केस। जी हाँ, उस समय यह आरोप लगा था कि सऊदी के जो टॉप लीडरशिप है मोहम्मद बिन सलमान, उन्होंने ये कत्ल करवाया था। उसके बाद तमाम तरह के आरोप भी लगे, लेकिन अमेरिका बचा ले गया सऊदी अरब को और इसके बदले में सऊदी अरब ने अमेरिका को भी तोहफा दिया। अमेरिका से एक साल के अंदर ही 100 बिलियन डॉलर के हथियार खरीदे और टोटल जो मतलब कि एक्सपोर्ट था अमेरिका का सऊदी अरब को, ये साढ़े पाँच सौ बिलियन डॉलर पहुंच गया था। ये कितनी बड़ी रकम है। पाकिस्तान की जो टोटल इकोनॉमी है उसको अगर आप दुगना कर दें, उससे भी ज़्यादा सामान अमेरिका ने खरीद लिया, अमेरिका का खरीद लिया था सऊदी अरब ने। अमेरिका को भी इसके फायदा हुआ। लेकिन अब जो बाइडेन राष्ट्रपति बन चुके हैं, वे अपने आप को मानते हैं कि बहुत ही बड़ा मतलब कि ह्यूमन राइट का कार्यकर्ता टाइप का, तो उन्होंने जमाल खशोगजी के केस में सऊदी अरब को एक तरीके से अपराधी माना है और सऊदी अरब पर प्रतिबंध लगाए हैं। सऊदी अरब के करीबन चौहत्तर ऐसे जो टॉप ऑफिशियल्स थे जो सऊदी के किंग के बहुत करीबी माने जाते हैं, उन पर प्रतिबंध लगाया है। साथ ये भी कहा है कि ये प्रतिबंध आने वाले समय में बढ़ेंगे। प्रतिबंध किस टाइप के हैं? इन सभी लोगों का अब अमेरिका में जाना प्रतिबंधित है। इनके जितने भी खाते हैं, इनकी जितनी भी प्रॉपर्टी है बिलियंस डॉलर की, वो सब फ्रीज हो जाएगी। और जो वहाँ की पश्चिमी मीडिया है वो तो इसे लेकर बहुत ज़्यादा तारीफ कर रही है जो बाइडन की, जी उन्होंने तो ज़बरदस्त काम किया है और ह्यूमन राइट को पहले रखा है, जो प्रेस की मतलब कि स्वतंत्रता है उसे बढ़ाया है। लेकिन वही बैक चैनल जितने भी अमेरिकी प्रशासन है, वहाँ के जितने भी अधिकारी हैं, सभी इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि अमेरिका का जो सबसे बड़ा सहयोगी है, जिसकी मदद से वो पूरे गल्फ को कंट्रोल करता है, सऊदी अरब, वो इससे बेहद नाराज़ होने वाला है और अमेरिका को किसी ना किसी रूप में वो चोट पहुंचाएगा ही पहुंचाएगा। भाई पैसे का नुकसान होगा अमेरिका को, चलिए वो तो एक तरफ है, लेकिन जितने भी मिडिल ईस्ट में देश हैं, इन सभी को कंट्रोल करता है सऊदी अरेबिया और सऊदी अरेबिया का कंट्रोल करता है अमेरिका। तो इसलिए अमेरिका का कंट्रोल सऊदी अरब से कम होगा और साथ ही पूरे मिडिल ईस्ट से भी अमेरिका को ज़बरदस्त झटके के लिए तैयार हो जाना चाहिए। वहीं भारत के लिए इसे एक बड़ा मौका क्यों बताया जा रहा है? देखिए, जो एमबीएस है, मोहम्मद बिन सलमान है, उन्हें पहले ही पता लग गया था कि जी ये कुछ होने वाला है, जो बाइडन आ गए हैं तो वो सऊदी अरब के खिलाफ माने जाते हैं। ऐसे में उन्होंने भारत से नज़दीकियाँ बढ़ानी बहुत ज़्यादा शुरू कर दी थी। भारत को बहुत सारे फेवर भी दिए थे। यहाँ तक कि भारत के कहने पर ही उन्होंने बहुत सारी डिप्लोमेटिक स्टेप भी उठाए थे और चीन के खिलाफ भी कुछ कदम उठाए गए थे। लेकिन अब ऐसा क्यों कहा जा रहा है कि अब सऊदी अरब पूरी तरीके से डिपेंडेंट होगा इंडिया पर? देखिए, इसका एक बड़ा कारण ये है कि अभी तक सऊदी अरब पूरी तरीके से अपनी सुरक्षा के लिए निर्भर था पश्चिमी देशों से, लेकिन पश्चिम से अब सऊदी का दाना पानी उठना शुरू हो गया है। ऐसे में सऊदी अरब ने पिछले कुछ दिनों से ही भारत के साथ मिलिट्री इंगेजमेंट बढ़ानी शुरू कर दी है। भारतीय सेना पहली बार सऊदी अरब गई, वहां पर युद्धाभ्यास भी किया था। यानी कि इससे साफ संकेत मिलते हैं कि भविष्य में सऊदी की सुरक्षा की बागडोर भारत के हाथों में आ जाएगी। और इसके बदले भारत को क्या मिलेगा सऊदी से? तो वही मिलेगा जो अभी तक पश्चिमी देशों को मिला करता था, यानी कि भयंकर इन्वेस्टमेंट। बहुत ज़्यादा जो सऊदी के पास पैसा है तेल का, वो इन्वेस्टमेंट होगा भारत की मार्केट में, और भारत की मार्केट पूरी तरीके से ज़बरदस्त तरीके से आगे बढ़ेगी और भारत की अर्थव्यवस्था भी एकदम से ट्रिमेंडस तौर पर उसे एक किक मिलेगी ज़बरदस्त वाली। वहीं तीसरा फायदा होगा डिप्लोमेटिकली। देखिए, जिसने भी सऊदी को कंट्रोल कर लिया उसने समझिए पूरे अरब वर्ल्ड को कंट्रोल कर लिया। अगर भारत यहाँ पर सऊदी की सुरक्षा की जिम्मेदारी लेता है तो सीधे सीधे तौर पर पूरी तरीके से सऊदी पूरी मिडिल ईस्ट को अपने कब्जे में एक तरीके से ले लेगा। वहीं भारत का जो कब्जा होगा पूरे मिडिल ईस्ट पर, वो अमेरिका या फिर रूस से भी ज़्यादा बेहतर होगा। वो ऐसे क्योंकि भारत की यहाँ पर मिडिल ईस्ट के दोनों पक्षों से अच्छी दोस्ती है। पहला पक्ष तो है ईरान का और सीरिया का, दोनों से हमारी अच्छी पटती है, हम दोनों देशों की मदद भी करते हैं। दूसरा पक्ष होगा सऊदी अरब वाला गुट, उस पर हम पूरी तरीके से कब्जा कर ही लेंगे। तो ऐसे में भारत का जो पूरा मिडिल ईस्ट का कैप्चर प्लान है वो और अच्छी तरीके से कंसोलिडेट हो जाएगा भारत के पक्ष में, और भारत इसकी मदद से पूरे एशिया की एक बड़ी महाशक्ति बन जाएगा। तो इस पूरी खबर पर, एनालिसिस पर आपका क्या व्यू पॉइंट है, कमेंट करके जरूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा। Thank you much watching video.